नारी शक्ति जब अपने पर आती है तो कितने ही मुश्किल काम हो वो चुटकियों में कर देती है। समाज भले औरतों को कम आंकता हो, लेकिन कदम कदम पर उन्होंने खुद को साबित किया है। ज़माना बदल रहा है और अब हर क्षेत्र में महिलाओं का दबदबा है। देश में हर साल लड़कियां टॉपर्स निकलती हैं। वहीं विज्ञान, चिकित्सा, सिविल सर्विस हो या पुलिस विभाग, हर जगह महिलाएं बड़े पदों पर तैनात हैं। ऐसे ही केरल की एक लड़की ने पुलिस में जाने का सपना देखा। वो दूसरे लोगों की तरह नौ से पाँच की प्राइवेट नौकरी नहीं करना चाहती थी। उसे बचपन से जुनून था पुलिस में जाना है और आखिरकार उसने अपने सपने को साकार किया। हम बात कर रहे हैं केरल में पैदा हुई merin joseph की। उनका जन्म 20 अप्रैल 1990 को हुआ। उनके पिता कृषि मंत्रालय में प्रमुख सलाहकार हैं और उनकी मां अर्थशास्त्र की टीचर हैं। मरीन ने दिल्ली के सेंट स्टीफन्स कॉलेज से बीए ऑनर्स और एमए हिस्ट्री की डिग्री हासिल की। मरीन जब सिक्स्थ क्लास में थी तब उन्होंने सिविल सर्विस ज्वाइन करने के बारे में सोचा था। इसके बाद कुछ समय बाद ही उन्होंने एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर दी। मरीन ने साल 2012 में 188 रैंक अखिल भारतीय के साथ सिविल सेवा परीक्षा को पास किया। उन्होंने पहले प्रयास में ही परीक्षा पास कर सुर्खियां बटोरी थी। जब उन्होंने परीक्षा पास की तो उनके सामने चार ऑप्शन रखे गए, जिनमें आईएएस, आईपीएस और आईएफएस शामिल थे। मरीन ने आईपीएस बनने की सोची, जहां हैदराबाद से अपनी आईपीएस की ट्रेनिंग पूरी करने के बाद उनकी पहली पोस्टिंग एर्नाकुलम में हुई। यहां पर महिला अपराध का एक केस उनके पास आया। जब केस की फाइल उनके हाथ आई तो उन्होंने देखा कि चार साल की बच्ची का दुष्कर्म हुआ है और आरोपी विदेश भाग गया है। इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है और ना ही पुलिस ने कोई छानबीन की है। तब उन्होंने इस केस को अपने हाथों में लेने की सोची और महज कुछ ही दिनों में उन्होंने इस केस को सॉल्व कर दिया और अपराधी को धर दबोचा। हम आपको बता दें कि इस दुष्कर्मी को गिरफ्तार करने के लिए मरीन saudi arabia पहुंच गई थी। कागजी कार्रवाई के बाद आरोपी सुनील कुमार को पकड़कर वो भारत ले आई थी। आईपीएस मरीन की शादी 2 फरवरी 2015 को हुई। केरल निवासी साइकेट्रिक्स डॉक्टर क्रिस अब्राहम उनके पति हैं। मरीन सोशल मीडिया पर भी काफ़ी एक्टिव रहती हैं। मरीन को किताबें पढ़ने का बहुत शौक है और वो जहां भी जाती हैं बस किताबें ही ढूंढती हैं। पिछले दिनों अपनी सुंदरता के चलते वो काफ़ी चर्चा में थी, जहां एक Facebook पेज पर उनकी फ़ोटो को पोस्ट कर लिखा गया था कि merin joseph ips कोच्चि के हमारी नई एसपी के लिए कितने लाइक। उसके बाद उनकी फ़ोटो सोशल मीडिया पर बड़ी ही वायरल हुई थी। मरीन की लाइफ में सिर्फ इतना ही नहीं है, वो प्रमोट होकर बतौर एसपी बन गई और commandant of Kerala arm police battalion two में पोस्टेड हुई। इस पोस्ट पर वो पहली महिला हैं जो 2016 में राज्य स्वतंत्रता दिवस परेड को कमांड करने वाली सबसे कम उम्र की अफसर बनी थी। अपने कामों के लिए मरीन को Lady Dabang भी कहा जाता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.